Welcome back to Economics Learning. Today we discuss the new growth theory. आज हमने इकोनॉमिक्स के अंदर न्यू ग्रोथ थ्योरी के बारे में डिस्कस करना है। The traditional new classical growth theory stressed upon foreign inflow of capital to meet the saving gap in underdeveloping countries. जो ये रवायती न्यू क्लासिकल तरक्की है ना, ट्रेडिशनल न्यू क्लासिकल ग्रोथ है ना, इसका नज़रिया जो है अंडर डेवलपिंग कंट्रीज़ में बचत के फ़र्क जो को जो होता है ना उसको पूरा करने के लिए सरमाए की गैर मुल्की आमद जो होती है उस पर जोर देता है। But practically such are led to debt crisis in Latin American and African countries etcetera. इसका जो सबसे लेकिन अमली तौर पर जो ये सब जो है ना नाइनटीन एटी में और नाइनटीन नाइंटी की दहाइयों के दौरान लातीनी अमेरिका और अफ्रीकी जो कंट्रीज़ हैं पड़े इसमें कर्ज़ के बहरान का बायस बने थे। ऐसी सूरत हाल में अमीर और गरीब जो कंट्रीज़ हैं, रिच एंड पुअर कंट्रीज़ के दरमियान में जो है ना जो फ़र्क था बढ़ने की बजाय कम होता शुरू हो गया था। आलमी बैंक और I am F ने इंतहाई मकरूज़ कंट्रीज़ पर फ्री मार्केट की इस्लाहात नाफिज की। इस पर आलमी मार्केट जो थी ना, ऐसे जो कंट्रीज़ मकरूज़ हो चुके थे, कर्ज देने वाले थे ना, उन पर फ्री मार्केट की जो इस्लाहात थी ना वो नाफिज कर दी थी। इन सब को थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ के अवाम के लिए ना आला सरमायाकारी, आला पैदावारी और बेहतर मेयार ज़िंदगी को फ़रोग़ देना चाहिए था। लेकिन तिजारती मंडियाँ जो हैं, ट्रेड जो है पड़े मार्केट्स वगैरह, इस तरह के जो तयशुदा लेबर लिबरलाइजेशन थे, उसके बाद बहुत से जो अंडर डेवलपिंग कंट्रीज़ के थे ना उनको बहुत कम या कोई तरक्की नहीं हुई और वो नई गैर मुल्की सरमायाकारी को राग़िब करने या मुल्की सरमायाकारी की परवाज़ को रोकने में नाकाम रहे। जैसे कि पाकिस्तान का मामला जो जो कि इसके बाद भी अपनी मुआशी ज़िंदगी में कोई ज़बरदस्त तब्दीली लाने में नाकाम रहा है। I am F और वर्ल्ड बैंक की तरफ से लगाए गए जो इंतज़ामात थे और ढांचे जाती जो एडजस्टमेंट प्रोग्राम्स वगैरह थे उसके साथ खड़े रहे हैं। इस तरह बैक ग्राउंड और तरक्की के साथ जो है ना, जैसे एंडोजीनियस ग्रोथ या न्यू ग्रोथ थ्योरी कहा जाता है। अब हमने इसकी जो है ना फीचर्स वगैरह जो है ना वो डिस्कस करेंगे न्यू ग्रोथ थ्योरी के। Endogenous growth theory. The new growth theory and the endogenous growth theory provides a theoretical framework to analyze the endogenous growth. Endogenous और जो न्यू ग्रोथ थ्योरी एक ही है, तो इसमें हमने ये देखना है कि एंडोजीनियस ग्रोथ थ्योरी का नया ग्रोथ थ्योरी एंडोजीनियस ग्रोथ का तजज़िया करने, एनालाइज करने के लिए ना एक नज़रियाती फ्रेमवर्क फराहम करता है, जिससे किसी कंट्री की जी एन पी जो है उसमें इंक्रीजमेंट होता है। यहाँ जी एन पी की जो डेवलपमेंट है उसका इन्हिसार पैदावारी अमल जो है ना उसके निज़ाम पर है पड़ा, जहाँ निज़ाम के मुतग़य्यर मुतग़य्यरात जो एक्सोजीनियस की बजाय एंडोजीनियस पर हैं पड़े। रवायती जो ओल्ड मेथड थे उसमें न्यू क्लासिकल जो थे नमू के नज़रिए के बरअक्स न्यू ग्रोथ थ्योरी के हामियों का ख्याल रहा है कि जी एन पी में इजाफा कंट्री की तवील जो लॉन्ग टर्म पीरियड था उसमें तवाज़ुन का कुदरती नतीजा है। एंडोजीनियस ग्रोथ थ्योरी इस बात का तजज़िया करती है कि किस कंट्री के में तरक्की की शरह का तयन किया होता है और क्यों ममालिक में शरह नमू मुख्तलिफ होती है। दूसरे लफ्ज़ों में अगर कहते हैं तो इस नज़रिए में ये तजर्बा किया गया कि जी एन पी जो है ना जी डी पी की शरह नमू इसके साथ दिखाया गया है कि तयन करने वाले जो है ना क्या हैं, जिन्हें सोलो अपने जो मॉडल में बकाया अवामिल कहते हैं। The new growth theory is different from the new classical theory on the basis of its assumption and implication. The difference in these two theories occurs due to three factors. ये जो न्यू क्लासिकल थ्योरी के साथ कुछ मुमासलत थे के बावजूद जो है ना न्यू ग्रोथ थ्योरी जो अपने मफरूज़ों और मफरूज़ा मज़रात जो है ना इम्प्लीकेशन वगैरह अजम्पशन वगैरह की बुनियाद पर न्यू क्लास थ्योरी से मुख्तलिफ है। तो इन दोनों में जो है ना मुख्तलिफ फैक्टर्स जो है ना डिस्कस किए जा रहे हैं। तो फर्स्ट में हमें new the new growth theory reject the new classical assumption that the marginal return decrease along with increase in investment. New growth theory जो है ना इसी न्यू क्लासिक मफरूज़े की मुस्तरद करता है कि सरमायाकारी में इजाफे के साथ साथ मामूली मुनाफा जो है ना वो कम होता है। सेकंड में है this theory stressed upon increasing return to scale. ये नज़रिया पैमाने पर वापसी को बढ़ाने पर जोर दे रहा होता है। इंक्रीजिंग रिटर्न टू स्केल जो स्केल है उसमें इंक्रीजिंग रिटर्न को बढ़ाने पर जोर दे रहा होता है। थर्ड है the externalities also play their role in the determination of return from the investment. तो बैरूनी अनासर भी सरमायाकारी से हासिल होने वाले प्रॉफिट जो होते हैं उसका तयन में अपना किरदार अदा करते हैं। जैसा कि इस नज़रिए में हामियों की राय है कि इंसानी सरमाए में सरकारी और निजी सरमायाकारी की वजह से बहुत से बैरूनी चीज़ें हैं पैदा होती हैं, वो पैदावारी सलाहियत में इजाफ़ा करती हैं। लिहाजा वापसी के गिरने या कम होने के फितरी रुझान को जांचना जा सकता है। इस तरह से जो पैमाने हैं अपने पर बढ़ने बढ़ते हुए प्रॉफिट का इतलाक़ होता है तो कंट्रीज़ की आमदनी जो होती है इनकम उसके तवाज़ुन जो इक्विलिब्रियम होता है उसकी सतह से हट जाता है।
Endogenous growth theory में टेक्नोलॉजी का किरदार मौजूद है, लेकिन ये कौमी आमदनी जो फ़ी कस आमदनी होती है उसके तवाज़ुन की नेशनल इनकम के तवाज़ुन की सतह के तयन में ज़रूरी किरदार अदा नहीं करते। Like H D model, new growth theory is also expressed with this simple equation Y is equal to A K, where A is some factor which influence technology, while K represent the physical and human capital. ये जो न्यू ग्रोथ थ्योरी का एक्सप्रेस कर रहे थे इसकी सिंपल इक्वेशन क्या है, y is equal to A K। तो ए जो है ना रिप्रेजेंट कर रहा था इन टेक्नोलॉजी के जो फैक्टर वगैरह होते हैं, इन्फ्लुएंस वगैरह जो होते हैं इस पर, और के रिप्रेजेंट कर रहा होता है फिजिकल और ह्यूमन कैपिटल को। मॉडल की तरह नए ग्रोथ थ्योरी जो एच डी का इजहार भी इसी सादा जो इक्वेशन है पड़े इक्विलिब्रियम है, इसके साथ कुछ अनासर जो ए है जहाँ पे ए के जो है ना इसके इक्वल किया गया है वाई के। तो के जो है ना टेक्नोलॉजी को मुतासर करता है, जबकि जो है ना जो एक ए है जिस्मानी और इंसानी सरमाए की नुमाइंदगी कर रहा होता है। ये मसावात दारुल हुकूमत जो होती है उससे कम होते हैं, मुनाफे को नहीं दिखाते। इस तरह जो ये इम्कान मौजूद होते हैं कि सरमायाकारी की वजह से जिस्मानी और इंसानी सरमाया बैरूनी मईशतें जो होती हैं ना इसकी और पैदावारी जो सलाहियतें होती हैं उसमें इजाफ़ा हो सकता है, जो कम होते हैं प्रॉफिट को पूरा करता है। नतीजतन जो होता है ना उस एक मईशत जो है ना लॉन्ग रन में पायदारी तरक्की का तजर्बा करती है, जिसे रवायती नमू के नज़रिए के ज़रिए कबूल नहीं किया जा सकता। The new growth theory, in order to attain rapid economic growth, not only stress upon the capital formation, capital formation in human capital and saving. तरक्की का जो ये नज़रिया है तेज़ रफ्तार जो इकोनॉमिक ग्रोथ है बड़ी हासिल करने के लिए ना न सिर्फ ह्यूमन जो रिसोर्स सरमाए होते हैं और जो बचतें होती हैं इसमें सरमाए की तश्कील पर जोर देता है, लेकिन ये डेवलपमेंट के जो तरक्की होती है उसके लिए दर्ज जो है ना नीचे जो दिए गए हैं इस पर पॉइंट इस पर भी रवायती नज़रिए के ख़िलाफ़ हैं पड़ा। तो फर्स्ट में जो है ना in closed economics there does not exist any force which could take the economy to equilibrium level. जो क्लोज्ड इकोनॉमी है ना इसमें ऐसी कोई ताकत मौजूद नहीं है जो मईशत को तवाज़ुन की सतह पर ले जा सके। सेकंड है national growth rate remains constant and different differ across countries depending upon the national saving rates and technology level. कौमी शरह नमू जो है ना मुस्तकिल रहती है और कौमी बचत की शरह जो होती है और टेक्नोलॉजी के लेवल्स होते हैं उसके लिहाज से तमाम कंट्रीज़ में मुख्तलिफ होती है। थर्ड है there is no tendency for per capita income level in capital poor countries to catch up with those in rich countries with similar saving rates.
सरमाया के जो पुअर कंट्रीज़ होते हैं उसमें फ़ी कस आमदनी होती है, इनकम होती है, उसके लेवल का कोई रुझान नहीं है कि वो रिच कंट्री के लोगों के साथ यकसां सेविंग जो बचत हो रही है उसकी शरह हासिल करें। इन हक़ाइक़ के नतीजे में किसी एक कंट्री में आर्जी या शॉर्ट रन या लॉन्ग रन के साथ जो होता है ना उसमें बाजारी अपने और अमीर तरीन कंट्री के दरमियान आमदनी जो इनकम होती है उसमें फ़र्क में मुस्तकिल इजाफे का बायस बन रही होती है। न्यू ग्रोथ थ्योरी के मुख्तलिफ मॉडल ये नज़रिया भी पेश करते हैं कि इंटरनेशनल जो होते हैं बैनुल अक़वामी सरमाए का बहाव पहली दुनिया और थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ जो है ना थर्ड वर्ल्ड जो है ना उसके दरमियान दौलत के तफावत को बढ़ाता है। ये नज़रिया जो है ना ये सोचने पर मजबूर करता है कि अंडर डेवलपिंग कंट्रीज़ में सरमायाकारी जो है ना उस पर प्रॉफिट की मुतवक्का ज़्यादा शरहें जिनमें के बाई एल जो है ना वो कम है, इंसानी सरमाया, तालीम और तरबियत, इंफ्रास्ट्रक्चर और तहकीक और तरक्की में कम्प्लीमेंट्री इन्वेस्टमेंट्स जो है ना उसकी निचली सतह पर पूरा किया जा सकता है। एक बार फिर अगर इसको देखते हैं तो ये भी पता चला है कि जो पुअर कंट्रीज़ हैं इंसानी सरमाए की तश्कील वगैरह पर किए जाने वाले जो सरमाए उसके अखराजात से कम फ़ायदा उठाते हैं। चूँकि अफराद जो होते हैं ना इनका इनको अपनी सरमायाकारी से पैदा होने वाली जो मुस्बत बैरूनी चीज़ें हैं उससे कोई ज़ाती फ़ायदा हासिल नहीं हो रहा होता। इसलिए जो आज़ाद मंडियाँ होती हैं, ओपन मार्केट्स होती हैं, उसमें जमा होने वाली तकमीली सरमाए की बेहतरीन सतह होती है। इसके अंदर जहाँ पर तकमीली सरमायाकारी समाजी और निजी फ़वाइद पैदा करती है, गवर्नमेंट्स जो होती हैं अवामी सामान जो गुड्स होती हैं फ़राहम करके या निजी सरमायाकारी की हौसला अफजाई करके वसाइल की तकसीम की कारकर्दगी को बेहतर बना सकता है। लिहाजा तरक्की का नया नज़रिया जो है ना इस्तेनार इनकलाब की थ्योरी के बरक्स है, जो इकनॉमिक डेवलपमेंट को फ़रोग़ देने में अवामी पॉलिसी के लिए एक फ़आल किरदार की तजवीज़ करता है। इस तरह तरक्की जो है ना इसका नया नज़रिया जो न्यू क्लासिकल नज़रिया के साथ मुमासलत के बावजूद आज़ाद मंडियाँ जो ओपन मार्केट्स वगैरह होती हैं और गवर्नमेंट्स की गैर फ़आल किरदार की अकीदा से अलग है। अपना न्यू ग्रोथ थ्योरी जो एन जी डी टी थी ना उसके मुताबिक जो है ना न्यू ग्रोथ जो थी ना न्यू ग्रोथ थ्योरी थी ना उसके मुताबिक जो है ना तकमीली सरमायाकारी के नतीजे में निजी और सरकारी सरमायाकारी होती है। तो इसमें सरमायाकारी बुनियादी ढांचे में फ़राहमी की और अलम पर मबनी सनतों जो वगैरह होती हैं उसमें निजी सरमायाकारी को फ़रोग़ दे सकता है, ऐसा कर सकती है, वो फ़रोग़ दे भी सकती है और ऐसा कर भी सकती है। इसके नतीजे में न सिर्फ इंसानी सरमाए की तश्कील में इजाफ़ा होगा बल्कि बढ़ते हुए जो प्रॉफिट है उसमें सामने आएंगे।
इस तरह स्लो मॉडल जो था ना उसके बिल्कुल ही ख़िलाफ़ है। ये एन जी टी जो है ना, न्यू ग्रोथ थ्योरी जो है ना, इसके मॉडल तकनीकी पेशरफ्त को इंसानी सरमाए में सरकारी और निजी सरकारी जो है ना कारें, सरमायाकारी और इल्म पर मबनी सनतें वगैरह होती हैं, उसके वजूद के नतीजे के तौर पर तस्लीम करती हैं। लिहाजा जो है ना न्यू ग्रोथ थ्योरी मॉडल इक़्तिसादी तरक्की जो होती है, इकनॉमिक ग्रोथ वगैरह जो होती है, इसकी खातिर बराह रास्त जो डायरेक्टली तौर पर जो है ना बिलवास्ता तौर पर इंसानी वसाइल जो है ना सरमाया में सरमायाकारी को बढ़ाने पर ज़ोर दे रहे होते हैं। तो एक बार अगर फिर इस पर देखते हैं तो ये मॉडल जो है इल्म या मालूमात पर मबनी सनतें वगैरह कायम करते हुए कंप्यूटर सॉफ्टवेयर के शोबों में बराह रास्त जो है ना डायरेक्टली तौर पर गैर मुल्की सरमायाकारी की हौसला अफजाई करते हैं ये। अब जो है ना हम इसके जो criticism है ना न्यू ग्रोथ थ्योरी के, वो डिस्कस करेंगे one by one. The main flaw of new growth theory is this that it is also based upon so many traditional neoclassical assumptions which are not applicable in case of underdeveloping countries। ये जो ये जो एन जी टी है ना, न्यू ग्रोथ थ्योरी है ना, इसकी बुनियादी खामी ये है कि बहुत सारे जो रवायती न्यू क्लासिकल मफरूज़े हैं उस पर उसके मामले में जो अंडर डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं भी मबनी होते हैं, जो लागू नहीं होते। जैसा कि यहाँ ये फ़र्ज़ किया गया है कि एक वाहिद पैदावारी शोबे हैं या तमाम सनतें वगैरह हैं एक जैसी हैं, लिहाजा तरक्की की वजह से जो मुख्तलिफ़ सनतें और शोबे होते हैं इसमें मजदूरी जो होती है और सरमाए की दोबारा डिवीज़न होती है, उसको एन जी टी जो न्यू ग्रोथ थ्योरी है इसने कबूल नहीं किया। इस सूरत में जो अंडर डेवलपिंग कंट्रीज़ थे ना उन्होंने किया था। मज़ीद अगर इसमें देखते हैं तो कमज़ोर जो होता है इंफ्रास्ट्रक्चर, नाकाफ़ी अदारे जाती सेट सेटअप होता है और गैर मुअस्सर सरमाया और कर्ज़ों की मंडियों से भी मुआशी नमू इस तरह जो है ना न्यू ग्रोथ थ्योरी मुतासर होती है, जैसे कि ताकतवर अवामिल वगैरह को नज़रअंदाज करता है। लिहाजा जब हम मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ की शरह नमू का तजज़िया करते हैं तो हम इस नज़रिए को नाफिज नहीं कर पाएंगे। सेकंड पॉइंट है the backward countries are not only poor because of reduced saving and investment in human capital। जो बैकवर्ड कंट्रीज़ हैं, पसमानदा कंट्रीज़ हैं, पड़े न सिर्फ कम बचत और उस इंसानी सरमाए में सरमायाकारी की वजह से गरीब हैं, बल्कि इस वजह से भी हैं कि इनके पास मराआत का पसमानदा निज़ाम है बड़ा। तरक्की पज़ीर जो ममालिक हैं अक्सर मुख्तलिफ मकसद की नाकामियों का तजर्बा करते हैं, जो नाकामियाँ उन्हें मिली हुई होती हैं उस पर मज़ीद वो काम करते हैं कि हम ऐसा क्या काम किया, क्या गलती मिस्टेक किया जिसकी वजह से नाकाम हुए हैं। ख़ास तौर पर जब वो अपने आप को रवायती माहिरीन, इकनॉमिस्ट वगैरह से कम कमर्शलाइज्ड मार्केट सिस्टम में तब्दीली करते हैं।
थर्ड और लास्ट पॉइंट है, the new growth theory is concerned with the determination of long run growth rate, whereas as far as developing countries. G N D जो है ना, न्यू ग्रोथ थ्योरी जो है, इसका ताल्लुक जो है ना लॉन्ग रन जो डेवलपमेंट होती है उसकी शरह के तयन से है पड़ा, जो उसकी ग्रोथ हो रही होती है लॉन्ग टर्म के लिए। जबकि जहाँ तक तरक्की पजीर ममालिक होते हैं उसका ताल्लुक इनके लिए मुख्तसर टाइम पीरियड जो होता है, मुद्दत होती है, और दरमियानी मुद्दत जो होती है, मीडियम जो रन होता है, उसकी शरह नमू का तयन करना ज़्यादा अहम है कि N P N G D जो है ना, न्यू ग्रोथ थ्योरी जो है ना, तजर्बाती तआवुन हासिल करने में नाकाम है। तो ये था आज का हमारा लेसन। Thank you.